Subscribe to our channel and press the bell icon. Good morning friends, welcome to our YouTube channel sir Abdul sattar khan. आज हम 2.2 12th English की Indian Weavers इस पोएम को पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम पोएटेस सरोजिनी नायडू का, आ, यहाँ इंट्रोडक्शन देखेंगे। सरोजिनी नायडू ना 1879 टू 1949। सरोजिनी नायडू, नायडू 1879 में पैदा हुई और 1949 में उनका डेथ हुआ। वाज ए पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, वो क्या थी, एक सियासतदान थी यानी एक राजनेता थी। फेमिनिस्ट, और वो औरतों के लिए काम करने वाली एक, अ, खा-, खातून भी थी। And the first Indian woman who became the president of the Indian National Congress, और वो पहली ऐसी औरत थी जिन्हें इंडियन नेशनल कांग्रेस की, अ, प्रेसिडेंट बनाया गया था। She was an important figure in India's struggle for independence, यानी भारत के वो, अ, इंडिपेंडेंस की जो स्ट्रगल थी उसमें एक स्वतंत्रता सेनानी भी थी। Sarojini Naidu's work as a poet earned her the sobriquet of Nightingale of India, यानी उन्हें बुलबुल हिंद यानी, अ, भारत की जो नाइटिंगेल ये कहा गया। Later she became the governor of the nineteen, of the United Province in 1947। 1947 में वो भारत के यूनाइटेड प्रोविंस की गवर्नर भी बनाई गई। Becoming the first women to hold the office of the governor in independent India. वो पहली महिला थी, पहली खातून थी जिन्हें इंडिपेंडेंट इंडिया के किसी प्रदेश का गवर्नर बनाया गया था। Indian Weavers is a short poem where the poet talks about three types of garment that the weavers weave at three particular times of a day. ये वक्त के बारे में बयान किया जा रहा है। ये Indian Weavers यानी भारत, भारत के जो बुनकर है, जुलाहे है, उनकी ज़िंदगी के बारे में है कि वो तीन वक्त में तीन किस्म के कपड़े बुनते हैं। अब इसमें तीन स्टैंजा है। Each stanza of the poem represents the three important events of human life, यानी ह्यूमन लाइफ के तीन इंपॉर्टेंट इवेंट्स को यहाँ पर बयान किया जाता है। पहला क्या है, बर्थ यानी चाइल्डहुड, दूसरा अडल्टहुड या यंग यानी कि जवानी, एंड तीसरा है डेथ यानी ओल्ड एज यानी बुढ़ापा। The colours mentioned in the stanza are very significant as they indicate the moods related to the events, यानी जो स्टैंजा, हर स्टैंजा में कलर बयान किए गए हैं वो क्या बताते हैं कि जो मूड्स है वो हर उम्र के हिसाब से बयान किए गए हैं। चलिए शुरुआत करते हैं, इसे समझने की कोशिश करते हैं। Indian Weavers, Indian Weavers यानी भारतीय बुनकर या जुलाहे।
लाइन बाय लाइन इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। Weavers weaving at break of the day. Weavers यानी बुनकर ये क्या करते हैं, अपना काम शुरू करते हैं, यानी बुनने का काम शुरू करते हैं। At break of the day यानी सुबह शुरू होने से पहले ही, सुबह सादिक यानी सुबह सुबह के वक्त में जब सूरज निकलता है या निकल निकला नहीं होता, निकलने वाला होता है, उस वक्त वो क्या करते हैं, अपना काम शुरू करते हैं। देखिए वक्त का भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी जब बच्चा पैदा होता है तो वो भी कब पैदा होते वक्त उसका जो वक्त होता है वो सबसे शुरुआत होता है। वैसे दिन का सबसे शुरुआती वक्त क्या है, ब्रेक ऑफ द डे है। Why do you weave a garment so gay, तो यहाँ पर वो पूछ रहा पूछ रही है पोएटेस, ए वीवर, ए बुनकर, तुम ये जो गारमेंट है, ये जो कपड़ा है, इतना नर्म और मुलायम क्यों बुन रहे हो? तो blue as the wing of a halcyon wild, अब वो बुनकर है उसका जवाब दे रहा है। ये जो नीला रंग है ये कैसा रंग है, नीला रंग है, और किसका रंग है ये, हेल्सियन वाइल्ड है। ये हेल्सियन क्या है, ये एक पक्षी है, एक परिंदा है, माहीखोर है, जिसे आप किंग फिशर भी कहते हैं। और आपने किंग फिशर की फ़ोटो देखे होंगे, उसमें आपको अक्सर उसके रंग नज़र आए होंगे, बहुत ही खूबसूरत नीला रंग होता है। We weave the robes of a new born child, और वो क्या कहते हैं, वी वीव द रोब्स, हम हम कपड़े बुन रहे हैं, नरम मुलायम कपड़े। रोब्स यानी रम नरम मुलायम कपड़े किसके हैं, of a new born child, यानी जो अभी अभी जो पैदा होते हैं शुरुआत में बच्चे, उनके लिए इस्तेमाल किया गया है। अब यहाँ बचपन और सुबह ये दोनों को एक दूसरे से जोड़ के बताया गया है, यानी बचपन जो है ये ज़िंदगी की शुरुआत होती है और सुबह दिन की शुरुआत होती है। तो उसमें हर चीज़ सुबह में सुहानी लगती है, वैसी बचपन भी बहुत ही हंसी खुशी से भरा और फिक्र से आज़ादी का वक्त होता है। चलिए सेकंड स्टैंजा देखेंगे और इसे समझने की कोशिश करेंगे। Weavers weaving, weavers weaving at fall of night, यानी बुनकर क्या करते हैं, ये बुनते हैं। Weavers weaving at fall of night, ये फॉल ऑफ नाइट क्या होता है, यानी शाम की शुरुआत होती है। तो बुनकर क्या कर रहे हैं, ये शाम के वक्त भी बुन रहे हैं। अब शाम का वक्त कैसा है, ये सुहाना वक्त होता है, बहुत खुशी, दिन भर की थकान को दूर करने वाला वक्त होता है। Weavers weaving at fall of night, why do you weave a garment so bright. अब यहाँ पर क्या कह रही है शायरा, यानी यहाँ पर पोएटेस कहती है कि तुम इतना चमकीला, रोशन, उजला कपड़ा क्यों बुन रहे हो, यानी बुनकर से फिर से सवाल किया है। Like the plumes of a peacock purple and green, अब ये कैसे है, अब उसमें जो रंग है इस्तेमाल किए गए हैं वो प्लूम्स ऑफ अ पीकॉक है, यानी किसी मोर पंख की तरह वो शानदार है, चमकीले है। और उसका रंग कैसा है, पर्पल एंड ग्रीन, पर्पल भी है और थोड़ा हरा भी है, सब्ज भी है। We weave the marriage veils of our queen, और यहाँ जुलाहे क्या जवाब दे रहे हैं, हम बुन रहे हैं marriage veils of a queen, यानी कि शादी के घूंघट किसी ख़ातून के, अब यहाँ क्वीन आमतौर पर हर लड़की को रानी से यहाँ पर मुखातिब किया गया है। अब इस पोएम के इस स्टैंजा का मतलब क्या है कि जो दोपहर का वक्त ख़त्म होकर जब शाम का वक्त शुरू होता है तो ये वक्त सुहाना है। ज़िंदगी की जवानी भी बड़ी सुहानी होती है और उसमें इंसान के अंदर बहुत जोश होता है। तो ऐसा ही वक्त है ये, और इस वक्त को दूसरे स्टेज से यहाँ पर पोएटेस ने तशबीह दी है। चलिए देखते हैं अब ये थर्ड स्टैंजा है। Weavers weaving solemn and still. अब यहाँ बुनकर क्या कर रहे हैं, फिर से बुन रहे हैं। सोलेमन एंड स्टिल, बहुत ही ज़्यादा वो गंभीर है और साकित है, खामोश है, साकित जामिद है, रुके हुए हैं, बिल्कुल खामोश है। Weavers weaving solemn and still, what do you weave in the moonlight chill. अब इसमें राइमिंग वर्ड्स क्या है, स्टिल चिल, ये राइमिंग वर्ड्स है। क्लाउड श्राउड ये भी राइमिंग वर्ड्स है। Rhyme scheme A A B B इस तरीके से बनेगी। What do you weave in the moonlight chill, तो उससे सवाल कर रहे कर रही है शायरा कि तुम इस रात की चांदनी रात की सर्दी में, चिल यानी सर्द, तो चांदनी रात की सर्दी में तुम क्या बुन रहे हो। White as a feather and white as a cloud. अब ये जो है एक किसी परिंदे के पंख की तरह ये बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद है। And white as a cloud, और ये बरसे हुए बादल की तरह एकदम सफ़ेद है। जब बारिश का बादल बदल जा बरस जाता है तो एकदम खाली हो जाता है, तो वो सफ़ेद नज़र आता है। We weave a dead man's funeral shroud. Shroud क्या होता है? कफन होता है। वी वीव हम बुन रहे हैं, अ डेड मैन्स एक मुर्दा आदमी के फनरल, फनरल या अंतिम संस्कार यानी आखिरी रसूमात का जो कफन होता है उसके लिए वर्ड इस्तेमाल किया गया है। अब इसका मतलब क्या है कि ये आखिरी जो रात का वक्त है उसे बुढ़ापे से यहाँ पर तशबीह दी गई है, उसे बुढ़ापे के जैसा कहा गया है। और इसमें इन तीनों स्टैंजा में पोएटेस ने हमें एक मैसेज देने की कोशिश की है कि हर वक्त की तरह तरह इंसान की ज़िंदगी के भी तीन वक्त हैं और उसको उस उस वक्त के हिसाब से उसकी ज़िंदगी को समझना चाहिए। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।